एक राजा ने ये घोषणा कर दिया कि जितने भी भेड़ हैं उन लोगों को कंबल बांटा जाएगा। तो भेड़ के एक बच्चे ने पूछ लिया कि अच्छा ये कंबल बनता कैसे और आएगा कहाँ, कहाँ से इतना रुई जिससे कि ये कंबल बन के हम लोगों को मिलना है। तो सारे भेड़ एकाएक साइलेंट हो गए, ये जानकर कि जो उसका ऊन है वो हम ही लोग के पीठ से निकाला जाएगा, उसके बाद कंबल बटेगा सबको। तो सहारा इंडिया जो री-लॉन्चिंग का आप लोगों को संदेश दे रही है, इसीलिए एजेंटों के लिए ये संदेश है कि देखिएगा ये कंबल के तरह नहीं हो जाए कि आज तक यही हुआ है कि कंबल तो आप लोगों को मिला है लेकिन उसमें ऊन आप ही लोगों के पीठ से निकाला गया है। इस बात का ध्यान रखें। नमस्ते, मेरा नाम शुभम है और आप मुझे Brain of Bihar पे देख रहे हैं। 24 सितंबर 2024 है आज और दो तीन सुनवाइयाँ होनी है सहारा इंडिया से रिलेटेड माननीय सुप्रीम कोर्ट में आज ही के दिन। पहला तो सहारा India financial corporation limited, जिसका आरबीआई का लाइसेंस कैंसिल हुआ था और वाइंडिंग अप का प्रोसेस शुरू करने के लिए नोटिस दे दिया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, सहारा India financial corporation limited. ये बात 2019 की है, लेकिन पाँच साल तक इसमें कुछ नहीं इम्प्रूवमेंट हुआ और 2024 में ये फाइल फिर से खुला है। इसका डेट का आज ही है, माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है और लिस्ट भी हो चुका है। दूसरा एक मामला है इनकम टैक्स का, सहारा India commercial corporation limited का। वो इनकम टैक्स और सहारा इंडिया कमर्शियल के बीच में है, उसकी भी एक कोर्ट में सुनवाई है माननीय सुप्रीम कोर्ट में। तीसरा एक इंपॉर्टेंट केस है पीआईएल से रिलेटेड ही है, उसी के अगर ये बॉम्बे हाई कोर्ट ने उस पीआईएल को खारिज कर दिया था, उसी के अपील में सुप्रीम कोर्ट में कुछ बिल्डर्स आए हैं। और ये हाँ, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि वर्सोवा का जिक्र है इसमें, और एक कंपनी टोटल 11 बिल्डर आए हैं इसमें, जिसमें एक सहारा से नाम मिलता जुलता कंपनी है। स्क्रीन पर हम आप लोग को दिखा देते हैं, कोई सहारा गृह निर्माण संस्थान करके नियोजित है। तो हमको जो लग रहा है कि सहारा इंडिया से ही रिलेटेड होगी और इसमें बॉम्बे हाई कोर्ट में इसका निस्तारण भी हो चुका है और ये वर्सोवा से रिलेटेड है। क्योंकि वर्सोवा वाले जमीन पे ही सारा कुछ टिका हुआ है सहारा का, तो ये जानना जरूरी है कि इसमें क्या होता है। और ये माननीय जस्टिस संजीव खन्ना जी के बेंच में ही लिस्ट हुआ है। ये देखने वाली बात है कि इसमें क्या होता है। दूसरा जो इनकम टैक्स वाला है माननीय चीफ जस्टिस साहब के बेंच में लिस्ट हुआ है, और एक आरबीआई वाला है कोर्ट नंबर 6 में लिस्ट हुआ है। तो तीन मामलों की सुनवाई आज सुप्रीम कोर्ट में है सहारा इंडिया से रिलेटेड। अगर ये सोसाइटी वाला मैटर वर्सोवा वाला में अगर सहारा के ही ये संस्थान हो तो, क्योंकि वर्सोवा में इसका जमीन है, नाम भी सहारा से मिलता जुलता है, और इन्वायरमेंट डिपार्टमेंट से हो रहा है कि वहां पे बिल्डिंग बनाने का परमिशन के लिए ये लोग लड़ रहे होंगे जैसे लग रहा है।
बहुत सारा एनजीओ विरोध करती है कि यहाँ का जंगल नहीं कटेगा, ये नहीं कटेगा, तो इसके अगेंस्ट में लोग अपील में गए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में। तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है सहारा सेबी में, क्योंकि बोला गया था कि वर्सोवा जमीन में आपके साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट करने आएगा, अगर बीच में इसी केस में कोई मामला फंस जाएगा तो इसी का क्लू देकर सहारा कुछ दिन आगे खींच सकती है, अगर ये मामला उस केस से रिलेटेड हो तो, नहीं हो तो कोई मतलब नहीं है, हम एक अनुमान लगा रहे हैं बस। ये रहा कोर्ट की बात। दूसरा मुद्दा जो है कि पोर्टल पे पचास हजार तो मिलने का अनाउंसमेंट हो गया, लेकिन एक चीज आप लोग ध्यान दीजिएगा कि पोर्टल पे रिटर्न में अभी नहीं आया है कि पचास हजार हम देंगे। एफएक्यू में दिया गया है कि इसका व्यवस्था है, और एक अधिकारी से बात हुआ था, इसी का बेसिस लेके मीडिया ने छाप दिया। तो अधिकारी बोल सकते हैं जो, तो रिटर्न में भी आना आ जाना चाहिए सोसाइटी पर। पैसा लोगों का कुछ लोगों का आ रहा है, लेकिन जितना लोगों का आ रहा है उतने लोगों के आने से काम चल सकता है क्या? कि केवल बहाना है कि हम पचास हजार दे रहे हैं? क्योंकि आप एवरेज निकालिएगा छियासी हजार करोड़ का और सवा करोड़ लोगों ने अप्लाई किया है, तो लमसम अड़सठ सत्तर हजार रुपया एक आदमी का एवरेज डिपॉजिट है। तो सत्तर हजार में अगर पचास हजार आप देने की ही बात कर रहे हैं तो आपको साठ हजार करोड़ रुपया चाहिए, और रुपया है पांच हजार करोड़ आपके पास, तो सबको पचास हजार भी नहीं मिलने जा रहा है। इसके लिए आप लोग निश्चिंत रहें। क्योंकि डाटा सहारा नहीं दे रही है, जो भी रीजन हो, तो जिन लोगों का सक्सेसफुली प्रोसेस हो गया है उनको चाहा जा रहा है कि कुछ पैसा और दे दिया जाए। हंड्रेड परसेंट लोगों का नहीं, यहाँ तो नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों का डिफिशियंसी आके पड़ा हुआ है, उनको तो एक रुपया नहीं मिला, पचास हजार का तो बात छोड़िए। लेकिन इस पोर्टल के चक्कर में सहारा बहुत बुरी तरह से फंस चुकी है और इससे निकलने का ये प्रयास करेगी। तो इस चीज का भी आप लोग ध्यान दीजिएगा कि बहुत सारा माहौल बन रहा है कि री लॉन्च री लॉन्च, तो री लॉन्च जो भी करना है करे। ये याद रखिएगा कि सहारा क्यू सब, सहारा क्यू सब east west north south central, Sahara commercial, ये सात आठ कंपनियां हैं जिसका कोई माई बाप आज के डेट में नहीं है और इसका एक रुपया नहीं मिल रहा है। तो कोई नई कंपनी लेकर अगर सहारा आए तो आप लोग अपना सोच समझ के इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, क्योंकि अब इसके पास कोई रास्ता नहीं है। ये भरसक प्रयास करेगी कि सोसाइटियों का बॉन्ड ओरिजिनल जो है आपके हाथ से ले लिया जाए, क्योंकि जैसे ही डिफिशियंसी हटेगा छियासी हजार करोड़ का, तो इसमें लमसम फिफ्टी परसेंट से ज्यादा पैसा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का डिमांड इसको आ जाएगा, क्योंकि बीस हजार से ज्यादा जिनका जमा है वो as per income tax law ये डिपॉजिट नहीं ले सकती थी, और ये पहले यही सवा करोड़ लोगों को दस करोड़ के रूप में दिखाते आई है रियल एस्टेट और हाउसिंग तरफ से। वहां भी चार करोड़ लोग ये बताई थी, तीन करोड़ से ज्यादा लोग का डिपॉजिट हम लिए हैं। तो यही एक सवा सौ करोड़ लोगों को बहुत बार बार मतलब मल्टीपल मेंबरशिप देते हुए ये नौ करोड़ दस करोड़ आज तक डिपॉजिटर शो करते आई है, जिसका पर्दाफाश इस पोर्टल आने से हुआ है कि मात्र सवा करोड़, एक सवा करोड़ लोग जो नहीं किए उनको भी जोड़ लीजिएगा तो दो करोड़ से कम ही इन्वेस्टर निकलेंगे।
तो ये चीज खुलासा होने वाला है, इसीलिए डिफिशियंसी नहीं हट रहा है। मेन रीजन यही है, जहां डिफिशियंसी सबका हटा वहां इनकम टैक्स का डंडा इस पे चला। तो कोई ना कोई बहाना करके ये डिफिशियंसी लाने ही वाली है। थोड़ा बहुत एक दो परसेंट लोगों को छोड़ा जाएगा, जिसमें कोई रास्ता नहीं है कि धीरे धीरे भुगतान भी होते रहे, कि सरकार को भी लगे कि कुछ हो रहा है। पचास हजार देने के बाद मीडिया में आ गई एक अधिकारी के बयान पे, और वो बोले हैं सत अठारह तारीख को कि दस दिन में हम एक हजार करोड़ और रिलीज कर देंगे अगर पचास पचास हजार सबको दे दे तो। तुम जिसको मिला है दस हजार उसको दस हजार मिल जाएगा, बहुत अच्छा बात है। लेकिन जिसको एक पैसा नहीं मिला उसको पचास हजार आप कहाँ से दीजिएगा? तो बोल तो दिए कि सबको पचास हजार देने के लिए पचास हजार करोड़ से ज्यादा अमाउंट चाहिए, है पांच हजार करोड़। अगर मात्र दस लाख लोगों को भी पचास पचास हजार रुपया दे दिया जाता है तो ये पांच हजार करोड़ खत्म हो जाएगा। ये चीज आप लोग जान लीजिए, कैलकुलेशन है। तो ये पचास हजार का एक जो सुप्रीम कोर्ट में सत्ताईस को सुनवाई होनी है, उसमें स्टेटस रिपोर्ट डालने के लिए दिया गया है कि कोर्ट ये ना पूछे कि तुम लोग बैठ के बना खा रहा है, केवल पेमेंट तो हो नहीं रहा है, आप लोग सरकारी पैसा से ये सब जो कर रहे हैं, पेमेंट नहीं हो पा रहा है, तो कहीं कॉल कर दे सुप्रीम कोर्ट की नहीं लाइए पैसा, ये आप लोगों से नहीं हो पाएगा। इसीलिए इसको आनन फानन में पचास हजार रुपया देने का मीडिया रिपोर्ट से किया जा रहा है। रिटर्न में अगर आ जाएगा तो सोसाइटी फंस जाएगी। सोसाइटी का मतलब सीआरसीएस कि आप देंगे कहां से। तो जितना लोगों का सक्सेसफुली प्रोसेस हुआ है उन लोगों को हो सकता है कि दे दे, क्योंकि ये पाँच सौ हजार करोड़ रुपया ही होगा। लेकिन अगर सबकी अगर बात आप करते हैं, अगर पचास हजार तक सबको मिल जाना है इस पोर्टल से, तो इसमें अच्छा खासा अमाउंट चाहिए जो कि अभी नहीं है। मेरा अनुमान यही है। तो बहुत दिन से वीडियो नहीं आ रहा था, आप लोग कमेंट कर रहे थे, तो क्या हम अब बोल दिए हैं कि अट्ठाईस दिन तक कोई भी निगेटिव कमेंट सहारा पे नहीं किया जाएगा, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जब इसको मौका दिया है तो हमको देखने में क्या जाता है। आज बीस बाईस दिन बीत चुका है, दस दिन बाद चूंकि दुर्गा पूजा आ जा रहा है, तो दुर्गा पूजा के बाद ही सुनवाई इसमें होनी है। तो जैसा अपडेट रहेगा हम आप लोग को करते रहेंगे। अभी इतना ही बताना था कि आज सुनवाई है, रीलॉन्चिंग के चक्कर में नहीं आए, बॉन्ड को अपने पास ही रखे, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर सहारा ने भुगतान शुरू कर दिया ब्रांच से तो जाके पैसा आप ले ले विथ इंटरेस्ट, इसमें कोई दो राय नहीं है। और उसका सोशल मीडिया पर वीडियो बना के भी डालें कि सहारा के तरफ से हमको दस हजार मिला है, क्योंकि हमको नहीं लगता है कि ब्रांच से किसी को एक बार में पचास हजार रुपया का भुगतान नकदी या अकाउंट में हुआ हो सहारा के। जब भी पुरता था तो अगला बॉन्ड आपको पकड़ा दिया जा रहा था। तो अगर पचास हजार मिल रहा है तो अच्छी बात है, जितना भी लोगों को मिले, लेकिन ये केवल और केवल लोगों को भरमाने का तरीका है कि आप रिटर्न में नहीं दें और मीडिया में आके बोल दिए। सीआरसीएस के लिए हम बोल रहे हैं। इन लोगों को समझ में अभी तक नहीं आ रहा है कि पचास हजार दे, बीस हजार दे कि तीस हजार दे, कोई एग्जैक्ट प्लान ही नहीं बन रहा है, क्योंकि उतना एक्यूरेट डाटा ही सहारा प्रोवाइड नहीं कर पा रही है सीआरसीएस को कि कोई निष्कर्ष निकाला जा सके।
समझ से बाहर है सीआरसीएस का जो सहारा का सिस्टम है। और रहा बात सुप्रीम कोर्ट का, तो उसमें अगली सुनवाई में क्या होता है हम आप लोग को बताएंगे। इसीलिए हमारे साथ बने रहें, जो भी सही न्यूज रहेगा हम आप लोग को बताते रहेंगे। कहीं निगेटिव अभी नहीं बोलना है जब तक कि अगली सुनवाई नहीं हो जाए। अब सहारा ने जो अपना स्कीम ले जाके समझाया है, सुप्रीम कोर्ट ने उसको मान लिया है और ज़्यादा समय है नहीं उसको ये कहीं साबित कर दे कि हम ऐसा कर देंगे। उसके बाद फिर हम लोग आप लोगों को और आगे की बात बताएंगे। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।